जैहिन दोस्तों इस वीडियो में हम एक सब बेस्ताची बलाउज कटिंग कर रहे हैं मेजर्मेंट स्क्रिंग के उपर है यह जो मेजर्मेंट है यह एक रेडी बलाउज तयार बलाउज का मेजर्मेंट है कपड़ा हमने लिया है 90 cm 90 cm का कपड़ा है यह और ये खुला हुआ साइड, ओपन साइड इस तरफ रखा हमने, ओपन साइड इस तरफ हमने रखा है, खुला साइड और बंद वाला इस तरफ है, सबसे पहले हम बैक कट करेंगे, बैक में हुक आई हम इसमें बनाएंगे, सब बेसाची बलाउज में ज्यादा तर जो है, बै बैक में भी बनता है, तो इसका बैक में हम हुक आई बनाएंगे, यहाँ नीचे से एक स्ट्रेट मार्क लगाना है, कपड़े को सीधा करना है, बलाउस का लंबाई है, साढ़े तेरा इंच, एक इंच प्लस करके साढ़े चौदा इंच में मार्क लगाएंगे, जितना भी ले उसमें वन इंच प्लस कर लेना है, अब यहाँ से आदा इंच मार्जिंग रखेंगे, यह जो आदा इंच का मार्जिन है, यह मार्जिंग हूक आई के लिए है, यहाँ से गले का चवड़ाई, नेक विर्थ रळा इंच, 2.5 इंच, यहाँ से नेक डिप, गले का लमबाई, 9.5 इंच, यहाँ जितना है, उससे आधा इंच यहाँ प्लस कर लेना है, यह प्लस किया, तो यह 3 इंच, ऊपर 2 इंच, नीचे 3 इंच, आपको यहां गले में जिस टाइप का सेप चाहिए उस टाइप का सेप लगा ले ना मैं यहां नॉर्माल सा गोल गला बना रहा हूँ अब यहां से हम सोल्डर का मार्क करेंगे सोल्डर है साड़े पांच और आधा इनसी लाई के लिए मार्जिन चेंच यहां से आर मोल्ड डाउन करेंगे तो चेश्ट है इसका 36-36 इंच आर मोल्ड डाउन करेंगे पौने चेंच अब देखो यह जितना है उतना ही यहां से मार्क लगा लेना है Annandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandandand अब यहां से कमर का चौता हिस्सा करेंगे तो वेस्ट का मेजर्बेंट है 30 इंच 30 का चौता हिस्सा साड़े साथ और यह एक इंच टक्स के लिए मार्जिंग डॉट के लिए और डेर इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन अब देखो यहां से इसको हाफ कर लेना है 20 सेंटर लगा लेना है और यह डॉट का जो मार्जिंग है टक्स का मार्जिंग वो एक इंच है तो इस एक इंच को यहां डिवाइड कर देंगे half inch इधर half inch इधर दोनों तरफ आधा आधा इंच और यहां से एक mark लगाएंगे 4 इंच उपर 4 इंच अब यह जितना है उतना ही यहां ऐसे mark लगा के straight कर लेना है तो mark पूरा complete हो चुका है इसको हम cutting कर लेते हैं आप लोगों से request है कि वीडियो को like कर देना चैनल को subscribe करके बेल आइकन पर click करके all पर कर देना अब देखो front cutting करने के लिए यहां back को इस तरफ रखके cut करेंगे और front cutting करने के लिए हमने paper लिया है पहले इस paper में हम mark करके cut कर लेंगे उसके बाद कपड़े में cut करेंगे क्योंकि कपड़े में हमको margin add करना होगा तो यहां से ऐसे बराबर करके तो इस तरह से बराबर करके रख लेना है इस वाले mark को ऐसे लगा लेना है यह वाला जो mark है इसको ऐसे लगा लेना है और अब यहां से यह जो margin है इस वाले margin को अब यह से लगा लेना है अब यह वाला जो point है इस वाले point को यहां नीचे इस लगा लेना है यहां से mark लगाएंगे एक इंच वान इंच और इसको देखो यहां से ऐसे आधा सूत यह एक सूत ऐसे अंदर लेते हुए इसको यहां इसमें मिलाना है और फिर यहां से इसको ऐसे मिला देना है यह जो उपर वाला mark है इसको कट कर देना है अब यहां से गले का लंबाई का मार्क लगाएंगे तो फ्रंड का गला का लंबाई है साथ इंच तो यह साथ इंच मार्क लगाएंगे और यहां जितना है उतना ही यहां मार्क लगा लेंगे और यहां से इसमें हमें एक पान शेप गला बना रहे हैं अब क्या करना है देखो यहां से टक्स पोइंट का सिंटर लगाना है तो 36 है 36 का 14 हिस्सा 9 इंच और 10 इंच प्लस करेंगे तो साड़े 10 इंच पर इसका टक्स पोइंट का सिंटर आएगा अब यहां से इसको मिजरमेंट करके इसको यहां सीधा करना है स्ट्रेट ऐसे इसको ऐसे यहां स्ट्रेट करना है सीधा और अब यहां से एक इंचंदर मार्क लगाना है और इसको इसमें ऐसे और फिर यहां से यहां मार्क लगाना है अब देखो यह जो यहां है यहां से इसको ऐसे हाफ कर लेना है ठीक है आदा कर लेना है और अब यहां से इसको इसमें और यहां देखो यहां इसको हलका ऐसे इसमें ऐसे गुलाई कर देना है अब यहां से कमर का चौथा हिस्सा लगाना है तो कमर का मेजरमेंट है तीस हिंच चौथा हिस्सा साड़े साथ हिंच और देर हिंच एक्स्ट्रा मार्जिन अब देखो यहां से बेल्ट का मार्क लगाएंगे तो बेल्ट इसमें धा इंच का मार्क लगाएंगे तू एंड हाफ इंच यह बेल्ट का मार्क हो गया अब देखो अब इसको यहां से इसको ऐसे अब यह फ्रण्ट का मार्क कम्प्लिट हो चुका है अब यहां क्या करना है देखो इसको मेजरमेंट कर लेना ठीक है यह सवा चार इंच इंच टो सव चार इंच है यह डिस्टेंस है गायप है दूरी है यह हमको लगे गए बेंगे तो सुद्ट में यह मधें लगेगा ये सव 24 व्य प्रकतुछ है याद रखो यह सव सव चार इंच है तो मार्क पूरा कंपलीट हो चुका है अब हम इसको कटिंग करते हैं आप वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके और पर कर देना अब यहां इसमें हम बेल्ट कटिंग करेंगे तो बेल्ट कट करने के लिए सबसे पहले यहां से एक सीधा मार्क लगाएंगे नीचे से और यहां से पावना इंच सिलाई के लिए मार्जिन यह 3-4 यह मार्जिन है सिलाई के लिए और अब यहां से यह 1.5 इंच बेल्ट का चवड़ाई 2.5 इंच बेल्ट यह 1.5 इंच का बेल्ट हो गया इसको भी हम सीधा कर लेते हैं और यहां से यह 74 इंच यह जो फ्रेंट में यहां जो हमने आपको बताया था यह डिस्टेंस मेजरमेंट करने के लिए 74 इंच था तो यह 74 इंच अब यहां से कमर का चौता ही सा करना है साड़े साथ इंच और यह डेर इंच मार्जिन इसको यहाँ हलका ऐसे क्रॉस करके कट करेंगे अब यहाँ जो है देखो यहाँ से इसको ऐसे गुलाई कर देना है देख्या यह देखो यह फ्रेंट और यह बेल्ट अभी क्या करना है देखो यह सभी मार्क आपको ऐसे लगा लेना है अब यहाँ से इसमें सिलाई के लिए मार्जिंग आट करना है ठीक है तो यहाँ से यह सिलाई के लिए और देखो यहाँ से भी यह सिलाई का मार्जिंग अब यह बेल्ट है दोस्तो इस बेल्ट को हम यह सिलीव कटिंग करेंगे उसके बाद बेल्ट कट करेंगे देखेंगे किदर से कपला बसता है उसके बाद इसको अर्जस्ट करेंगे यह हमारा final mark है अब हम इसको cutting कर लेते हैं स्लीव कटिंग कर रहे हैं बाजू की cutting इसको ऐसे फोल्ड कर लेना है फोर लेयर में यहां से एक सीधा mark लगाएंगे स्लीव लेन्थ है साड़े पांच इंच और एक इंच मार्जिन साड़े छे जितना भी लंबाई है उसमें एक इंच प्लस आर्म होल डाउन करेंगे तीन इंच लोपर यह तीन इंच डाउन किया है तो यहां से भी तीन इंच आर्म होल 14 है 14 का आदा करेंगे 7 इंच डेर इंच एक्स्ट्रा मार्जिन विर्थ है 12 बारा का आदा करेंगे 6 इंच और डेर इंच मार्जिन अब इसको ऐसे खोलना है यहां से आदा इंच हाफ इंच ऐसे शेप में कट करके निकाल देना है यहां से एक एस्ट्रा कट लगाएंगे हमको मालूम रहेगा कि यह फ्रंट साइड है अब इसमें हम बेल्ट कटिंग करेंगे अब देखो यह जो बेल्ट कट करना है यह फोल्डिंग साइड है इदर मतलब जोइंट नहीं है ठीक है यह मैं आपको खोल कर दिखाता हूँ देखो अब बेल्ट में जोइंट भी कर सकते हो लेकिन कोशिज करना है कि बेल्ट में जोइंट ना आए बीना जोइंट का ही रहे अगर कपड़ा कम है तो आप जोइंट कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन अगर बेल्ट में जोइंट ना आए तो ज़्यादा अच्छा है तो इस तरह से दोस्तो इस वीडियो में मैंने आप लोगों को सब बेसाची बलाउच कटिंग करना बताया है वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके पॉल पर कर देना